गुड मॉर्निंग विद्यार्थी मित्रों, मैं पटेल नीलम karnavati vidhyavihar में आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ। कक्षा बारह, विषय सांख्यिकी, जिसमें चैप्टर वन सूचकांक, जिसमें आज हम आधार वर्ष के बारे में चर्चा करेंगे। सूचकांक की रचना में किसी चल के वर्तमान समय के मूल्य को किसी निश्चित समय के सामान्य रूप से भूतकाल चल के मूल्यों के साथ तुलना की जाती है, उस निश्चित समय के वर्ष को आधार वर्ष कहते हैं। आधार वर्ष किसे कहते हैं? जब सूचकांक की रचना में किसी वर्तमान समय के मूल्य को किसी एक निश्चित समय के मूल्य के साथ तुलना की जा सकती है, तो जो निश्चित समय का जो वर्ष होता है उसे हम आधार वर्ष के रूप में पहचानते हैं। भूतकाल का निश्चित वर्ष गत वर्ष का या उसके पहले का वर्ष भी हो सकता है। जो हम आधार वर्ष लेते हैं वह वर्तमान समय के पहले का वर्ष या गत वर्ष का होना चाहिए। जिस समय या वर्ष के मूल्य को आधार वर्ष या समय के मूल्य के साथ तुलना करनी हो, उस वर्ष को चालू या प्रवर्तमान या समय कहा जाता है। आधार वर्ष को जिस वर्ष के साथ तुलना करनी होती है तो वो वर्ष चालू वर्ष के रूप में पहचाना जाता है। अब हम इसका एक एग्जाम्पल देखते हैं, जैसे कि वर्ष 2016 के समय की किसी एक वस्तु के मूल्य की तुलना वर्ष 2015 के समय की उसी वस्तु के मूल्य के साथ करनी हो तो वर्ष 2015 को हम आधार वर्ष मानेंगे तथा 2016 हमारे लिए चालू वर्ष होगा। 2016 को हम 2015 यानी कि आधार वर्ष के साथ तुलना करेंगे। जिस वर्ष को आधार वर्ष के रूप में चयन किया गया हो वह वर्ष प्रामाण्य या सामान्य वर्ष होना चाहिए। जो हमारा आधार वर्ष है वह हमेशा सामान्य वर्ष होना चाहिए, अर्थात वह वर्ष अतिवृष्टि, अनावृष्टि, भूकंप जैसी प्राकृतिक आपदाओं, युद्ध, हुल्लड़, हड़ताल, आंदोलन जैसी असामान्य मानव सर्जित घटनाएँ, राजनीतिक घटनाएँ, आर्थिक उथल पाथल या अन्य आकस्मिक घटनाओं से मुक्त होना चाहिए।
तदुपरांत आधार वर्ष दीर्घ भूतकाल का वर्ष नहीं हो सकता। अब है आधार वर्ष का चयन दो विधि से किया जाता है। आधार वर्ष को पसंद करने के लिए हम दो विधि का उपयोग कर सकते हैं, जिसमें पहला है अचल आधार की विधि, दूसरा है परंपरित आधार की विधि, जिसमें आज हम अचल आधार की विधि देखेंगे। इस विधि में सामान्य घटना या परिस्थिति वाले वर्ष या समय को स्थिर मानकर प्रामाण्य या आधार वर्ष के रूप में लिया जाता है। परंतु कभी-कभी आधार वर्ष निश्चित करना कठिन होता है। ऐसी स्थिति में कुछ वर्षों की औसत मूल्य को आधार वर्ष के चल मूल्य में चल मूल्य के रूप में लिया जाता है। आधार वर्ष के चल मूल्य के साथ वर्तमान समय के चल मूल्यों के साथ तुलना करके सूचकांक प्राप्त किया जाता है। अब हम देखेंगे इसका सूत्र। सूचकांक आई बराबर चालू वर्ष का चल मूल्य भाग्य आधार वर्ष का चल मूल्य गुणे सौ। इसे संकेत में हम लोग P1 बटे P0 गुणे सौ, जहाँ पर P1 बराबर क्या है, चालू वर्ष का चल मूल्य, और P0 बराबर क्या है, आधार वर्ष का चल मूल्य।